नमस्कार बहुत स्वागत है आपका साथना न्यूस में मैं हूँ आपके साथ काजल दुबे बड़ी खवर आपको राजधानी भुपाल से बता रहे हैं जोहां लगतार बारिश से बड़े तलाव का लेवल फुल हुआ आपको बता दे कलियासौत देम के पांच गेट खोले गए हैं कल खोले गए थे भदभदा के दो गेट इसके साथ ही मनुरम दरश्च को देखने के लिए लोगों की भीड लगी रही तो बारिश के चलते कलिया सौत डेम के पाँच गेट खोले गए हैं आपको बता दे कि कल भी भदभदा के दो गेट खोले गए थे मनुरम दुरश्च को देखने के लिए लोगों की भीट लगी रही तो लगतार तेज बारिश के चलते कलिया सौत डेम के पाँच गेट जो है वो खोल दिये गए हैं इसके साथ ही आपको बता दे कि कल भी भदभदा के दो गेट खोले गए थे जहां लोगों ने मनुरम दुरश्च को देखने के लिए लोगों की काफी अच्छी भीड देखने को मिली तो इस वक्ती खबर आप राजधानी भुपाल से देख रहे हैं और इस खबर की जादा जौनकारी के लिए हमारे साथ नवेद खान फून लाइन पर जुड़ चुके हैं नवेद जी कलिया सौट डेम के पांच गेट खोले गए हैं और इसके साथ ही कल भी भदभदा के दो गेट खोले गए थे क्या कुछ अपडेट नजल जो भारी परशा के कारण जो है कई जो शेहर भर की नाले नालिया उपन पर है तो तालाबों के जलिस्तर भी बढ़ता दिख रहा है जिस तरह सलिया सौट डेम के जो है सुबह बारा बजे पांच गेट खोले गए से लगबग ठाई बज रहा हैं अभी तक फिलाल तीन गेट और इसमें बढ़ती की गई है तीन गेट और खोले गए हैं वहीं हम आपको बता दें कि जिस तरह भुपाल का बड़ा तालाब जो पानी का इस्तर बढ़ रहा है तो उसको देखते हुए बदबदा डेम के भी साथ गेट खोले गए हैं लगातार बारिश जो है बड़ रही है और जिस तरह के हाला थे उससे परिशाचन में पूरी तहां से मुझेवी सेह कर दिये पूरी तरह से समाम जगाओं पर जो है इस नान पर रोक लगा दी गई हैं वहीं हम आपको बता दें कि जलिस तर लगातार तालाबों का हो या फि जगाओं पर जो है भारी बारिश से काफी जो है नुक्तान देखा जा रहा है तो वहीं जो है गेट खुलने पर लोग जो है डेम पर पहुछ रहे हैं और वो नजारा देखकर कहीं जो है का पिकनिक का माहूल डेम के आसपास देखा जा रहा है जैसे कि हम देखना है कि तो तमाम पुरा पुरा शेहर बोपाल वहां पहुशना चाहता है और ताटी वो नजारे को देख सके लेकिन प्रिशाशन जो है पूरी तहां से यहां मुस्तेद है वो लोगों को काफी दूर से इस नजारे को देखने को कह रहा है काफी लोग पहुच रहे हैं लेकिन फिलहा जो लोग यहां पहुच रहे हैं उनसे भी प्रिकाशन जो है यहां इनाउस्मेंट के जरीर उनसे दूरी रखने की बात कर रहा है और हम आपको बता दें बोपाल जो महापोर है मालपी राय हो भी यहां पोचिंदी और भदवदा टेम के जो तीसरा गेट वहां तक तो उन्हो ने उसको खोला था उसके बाद जो है यह गेट खुलने का तिलसला चलता रहा और तो पहर तक यह साथ गेट खोले जा चुके फिराल की स्थिती में जो वहां पहुच रहे हैं लोग उनको पुलिस की संजाईश दे रही है और जो आप जो प्रिशाशन ने वहां मुस्थे है और लोगों को समझाई दे रहा है चलिए बहुत बहुत शुक्रियान अवेजी तमाम जानकारी के लिए तो लगतार बारिश के चलते ही कलियस और डेम के पांच गेट खोल दिये गए हैं इसके साथ ही भदभदा के भी दो गेट खोल दिये गए हैं झाल चे झाल देने बहुत बहुत थाल देख जगतार बारिश के खोल दिये गए हैं